श्री भगवान उवाच पार्थ नैवेह नामुत्र विनाशस्तस्य विद्यते न हि कल्याणकृत कश्चित् दुर्गतिं तात गच्छति। नमस्कार मित्रों, ये जो श्लोक है भगवद् गीता के छठे अध्याय का 40वां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, श्री भगवान उवाच अर्थात श्री कृष्ण बोले, पार्थ नैवेह नामुत्र अर्थात हे पात्र, नहीं निश्चित ही यहाँ न वहाँ, विनाशस्तस्य विद्यते अर्थात विनाश उसका होता है, नहीं कल्याणकृत कश्चिद अर्थात न ही कल्याणकारी कार्य करके कोई, दुर्गतिम तात गच्छति अर्थात दुर्गति को प्रिय जाता है। तो अर्जुन के प्रश्न का उत्तर देते हुए यहाँ पर श्री कृष्ण अर्जुन को आश्वस्त करते हैं कि वो व्यक्ति जो कि योग के मार्ग पे कोई भी प्रयास करता है, उसका वो जो प्रयास होता है वो कभी भी नष्ट नहीं होता, और इस प्रकार से कल्याणकारी कार्य करके वो व्यक्ति मेरा प्रिय हो जाता है और दुर्गति को नहीं जाता। तो यहाँ पर श्री कृष्ण ने स्पष्ट रूप से अर्जुन को ये कह दिया है कि जो कार्य व्यक्ति योग की प्राप्ति की ओर करता है या जो कार्य व्यक्ति कल्याणकारी कार्य करता है, वो कार्य कभी भी नष्ट नहीं होता। जो कार्य हम करते हैं अपने अहंकार के लिए, अपने जो भौतिक सुख है उसकी प्राप्ति के लिए या संपत्ति की प्राप्ति के लिए, वह तो नष्ट हो जाता है, क्योंकि जब हम मृत्यु को प्राप्त होते हैं तो जो भी हमारी संपत्ति होती है वो हमसे छूट जाती है, हमसे दूर चली जाती है और सब कुछ वो नष्ट हो जाता है। किंतु जो कल्याणकारी कार्य व्यक्ति करता है, जो योग की ओर जो पथ है उसका अनुसरण करने में जो कार्य व्यक्ति करता है, वो कार्य नष्ट नहीं होता, वो कार्य व्यक्ति के साथ ही रहता है। और ये जो उसकी यात्रा है योग की ओर, वो वहीं से फिर आगे बढ़ जाती है। तो यहाँ पे स्पष्ट रूप से श्री कृष्ण कह रहे हैं कि ऐसा कार्य कभी नष्ट नहीं होता जो कि योग की प्राप्ति की ओर व्यक्ति करता है। और आगे श्री कृष्ण ये भी कहते हैं कि इस प्रकार का जो व्यक्ति होता है जो कि कल्याणकारी कार्य करता है, योग का कार्य करता है, मुझे प्रसन्न करने के लिए जो व्यक्ति कार्य करता है, वो मेरा प्रिय हो जाता है और इस प्रकार से मेरा प्रिय बन करके वो कभी भी दुर्गति में नहीं जाता। तो श्री कृष्ण जो है वो पहले भी ये कह चुके हैं कि वो कार्य जो कि ब्रह्म की प्राप्ति के लिए किया गया है, वो कार्य जो कि इस संपूर्ण सृष्टि में चल रहे यज्ञ की ओर किया गया है, वो कार्य कभी नष्ट नहीं होता। वही कार्य वास्तव में कार्य होता है, और ऐसा कार्य जो कि इस योग के लिए नहीं किया जा रहा है, जो कि स्वयं के लिए किया जा रहा है, जो अपने अहंकार के लिए किया जा रहा है, वो कार्य व्यर्थ है। ऐसा श्री कृष्ण पहले कह चुके हैं। अब उसी विचार को यहाँ पर श्री कृष्ण एक दूसरे दृष्टिकोण से बता रहे हैं और कह रहे हैं कि जो कार्य व्यक्ति ने किया योग की प्राप्ति के लिए, वो कार्य कभी नष्ट नहीं होता। वो कार्य ही वास्तव में ऐसा कार्य है जो कि चलता रहता है। और ऐसा जो व्यक्ति होता है जो कि कल्याण के लिए कार्य करता है, वो मेरा प्रिय होता है, इस कारण से वो कभी भी दुर्गति में नहीं जाता। तो अर्जुन को इस बात की चिंता बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए कि यदि मैं ऐसा कार्य करता हूँ जो कि योग की ओर है, किंतु योग को मैं पूर्ण रूप से प्राप्त नहीं कर पाता हूँ तो मेरा क्या होगा। इसके बारे में उसे चिंता करनी ही नहीं चाहिए, क्योंकि ऐसा जो भी कार्य है वो कभी भी दुर्गति में नहीं लेके जाएगा, वो सदा हमें सुगति की ओर ही लेके जाएगा। तो अर्जुन को यहाँ पर स्पष्ट रूप से श्री कृष्ण बता रहे हैं कि ऐसा कार्य कभी भी व्यर्थ नहीं होता, इसलिए इस कार्य को करने में हमें कभी भी कोई दूसरा बार सोचना ही नहीं चाहिए कि अरे क्या होगा। जो कल्याणकारी कार्य है, जो योग की ओर प्रगति करने वाला कार्य है, वो कार्य सदा हमारे लिए कल्याणकारी, हमारे लिए भी कल्याणकारी ही होगा और हमें अच्छी दिशा में ही लेकर जाएगा। तो आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।
वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको अपने प्रियजनों के साथ में साझा करें और इस ज्ञान को और फैलाएं। यदि आपके पास कोई भी प्रश्न है तो मुझसे Instagram पर जुड़िए, वहाँ पर मैं हर शनिवार रात को एक लाइव Q&A session रखता हूँ और आप मुझसे वहाँ पर अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। जय श्री कृष्ण।